दोस्तों dd free dish पर नए टीवी चैनल ऐड हो चुके हैं। अगर आप ऐड नहीं कर पा रहे हैं और आपके पास dd free dish पर नए चैनल ऐड होने के बावजूद नो सिग्नल, वीक सिग्नल की समस्या आ रही है तो दोस्तों इस वीडियो को आप ध्यान से देख लीजिएगा, जहां पर हम आपको बताएंगे फ्रीक्वेंसियों को ऐड करके कि आप कैसे नए टीवी चैनलों को ज़्यादा से ज़्यादा देख सकते हैं अपने dd free dish के MPEG2 box में। नमस्कार, आपका स्वागत करते हैं sahil free dish YouTube channel पर। इस वीडियो को दोस्तों लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास विभिन्न टीवी चैनल देखने को मिल रहे हैं, पूरी चैनल लिस्ट है। दोस्तों हमारा एंटीना भी सही है, हमारा सब कुछ सही है, मगर दोस्तों हमारे पास जाने क्यों नो सिग्नल आ रहा है, इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में आगे बताएंगे। इस वीडियो को ज़रूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तथा सब्सक्राइब कर लिया है तो ज्वाइन भी ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों हम आपको बताते चलें dd free dish का MPEG2 box. दोस्तों मैं आपको बताता चलूं, करोड़ों लोगों के पास यही बॉक्स इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले अपने सेटअप बॉक्स के मेन मेनू बटन को दाबना होगा। दोस्तों कुछ इस प्रकार से मेनू ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर add new program, edit LNB frequency, para parameter setup. दोस्तों आपको आना है एडिट प्रोग्राम में। दोस्तों यहाँ पर आपको डिलीट ऑल चैनल्स वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर ओके करना है। अब दोस्तों खेल की शुरुआत यहाँ से करते हैं। दोस्तों अगर आपके पास चैनल्स नहीं है, जैसे कभी-कभी ये भी लिखा आ जाता है नो टीवी प्रोग्राम, तो दोस्तों इस कंडीशन में भी आपको जाना होगा प्रोग्राम सेटअप में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेन मेनू बटन दाबते ही दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। सबसे पहले आप चैनलों को डिलीट कीजिए, प्रोग्राम सेटअप में ओके कीजिए, ऐड न्यू प्रोग्राम में आपको जाना है। उससे पहले बताते चलें, आप ऑटो स्कैन करके भी चैनलों को ऐड कर सकते हैं, मगर दोस्तों चैनल्स कभी-कभी नहीं ऐड होते हैं, तो उसके लिए दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से ऐड न्यू प्रोग्राम में आना है। ऐसा ऑप्शन खुल जाएगा, आपको फ्रीक्वेंसी डालनी है संतानवे पचास संतानवे पचास एल एन बी फ्रीक्वेंसी। उसके बाद आपको यहाँ पर ग्यारह एक सौ सत्तर उनतीस हज़ार पाँच सौ आपको यहाँ पर लिखना है। दोस्तों आप इतना लिखेंगे और आपके पास सिग्नल आ जाएगा। तो दोस्तों हम यहाँ पर एल एन बी टाइप वन करते हैं तो हमारे पास सिग्नल आ जाता है, इसे ओके करते हैं। दोस्तों 18 टीवी चैनल हमें रिसीव हो जाते हैं। अब दोस्तों हमें अगली फ्रीक्वेंसी डालनी है, सिर्फ ट्रांस फ्रीक्वेंसी यहाँ पर बदलनी है ग्यारह चार सौ सत्तर। यहाँ पर भी दोस्तों हमारे पास 18 टीवी चैनल रिसीव हो चुके हैं।
दोस्तों अब आपको फिर से अगली फ्रीक्वेंसी को ऐड करनी है दोस्तों ग्यारह पाँच सौ दस। इस फ्रीक्वेंसी को ऐड करने के बाद दोस्तों हमारे पास 20 चैनल रिसीव हो चुके हैं। अगली फ्रीक्वेंसी दोस्तों हमें यहाँ पर ऐड करनी है ग्यारह पाँच सौ पचास। दोस्तों यहाँ पर पचपन भी डालेंगे तो भी सिग्नल आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 चैनल रिसीव हो चुके हैं। अगली एक फ्रीक्वेंसी हमारे पास छूट रही है, उस फ्रीक्वेंसी को भी ऐड कर देते हैं ग्यारह जीरो नब्बे। टोटल चैनलों की संख्या दोस्तों 100 प्लस हमारे पास हो चुकी है। तो दोस्तों आपको बताते चलें, शुरुआत में होता ये है, मैंने दिखाया था जैसे, वो ऐसे होता है कि कभी-कभी हम मेनू बटन दाबते हैं और सिग्नल वगैरह जो इसमें सेटिंग्स होती है उसको गड़बड़ कर देते हैं, तो वैसे चैनल आ जाते हैं। मगर दोस्तों टेंशन की बात नहीं है, ये वीडियो आप सेव कर लीजिएगा। आपको लाइफ में कभी भी ऐसी दिक्कत आती है तो आप आसानी के साथ आप सही कर पाएंगे। इसको आप यूट्यूब का जो डाउनलोड ऑप्शन होता है वहाँ पर आप सेव कर लीजिए, आपको आसानी के साथ हमेशा ये वीडियो मिलती रहेगी। और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल और चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को शेयर कर लीजिए और इस वीडियो का लिंक भी कहीं कॉपी करके आप रख लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।